फ्रेंट्स अगर आप गाना गुनगुना रहे हो और गुनगुना ते वक्त गुगल आपको बता दे कि वो गाना कौन सा है और वो प्ले कर दे क्या लगेगा मजा आएगा दोस्तो यही टूल या फिर इसी तरह के टूल गुगल ने गुगल सर्च इन 2020 इस अपडेट में रिल के साथ में देखता है यह गुगल के कई सारे अलगोरिधम में से एक अलगोरिधम है इस अलगोरिधम के थूगल दो अजंडास को टालगेट कर रहा है First to understand intent of the keywords आप जो keyword या रिसर्च करते हो Google के उपर में query अगे और पीछे डोनों words को मिला कर दो intent क्या होता है उसको represent करना आप लोगों के लिए खर्यंट चलो समझते हैं इन पर का actual meaning क्या होता है अगर आप Google करते हो वो ब्राजिल ट्रावलर तो यूएसे नीर वीजा इसका मतलब ब्राजिल से यूएसे ट्रावल करना तो आपको वीजा की ज़र्वूत है तो उसके लिए गूगल पहले आपको राम रिजल्ट दिखाया करता है क्योंकि यह लॉंग टेल कीवर्ड है तो गूगल को इसका करते हो इंडिया में का आप लोग स्पेलिंग मिस्टेक करते हैं गूगल की उपर में तो उस पेलिंग मिस्टेक के बाद में राइट रिज़र्ट दिखाना गूगल की उपर में ये गूगल का बहुत बड़ा काम होता है और बॉर्ड के थूए यह दोनों अजिन्डास को प्रभाकर रागवन जो इंडिया को विलॉंग करते हैं उनका ऐसा कहना है लेकिन दोस्तों अब इंडिश लैंगवेज के अलावा भी बहुत सारी लैंगवेज में इंपेक्ट करने वला है जैसे इंडिश पर्चुगीज, हिंदी, अरबिक, जर्मन, नमारिक प्रेस नेक्स अपडेट है पैसेज या पैरागाफ राइंकिंग यह अपडेट उनके लिए हैं जो ब्लॉगिं करते हैं या फिर वेबसाइट के उपर में कॉंटेंट राइटिंग करते हैं दोस्तों इसके बाद से आप जब भी कॉंटेंट लिखोगे तब आपको पैराग्राफ के उपर में भी फोकस करना होगा जब भी हम लॉगिंग करते हैं तो हमारा फोकस जादा कीवर्ड इंडेक्सिंग के उपर में होता है मतलब कीवर्ड प्लीजिव करते हैं तके गुगल पिएट पर इंडेक्स करें और उनको रैंकर में हिल्प करें लेकिन इसकेभाट से आपको पैराग्राफ में वेक्कॉंटेंट लिखना होगा और उस quality content को Google अपने keyword के साथ में first preference पे देखाना शुरू करेगा Google preference data paragraphs को भी keyword के साथ साथ ताके आपके paragraphs rank करना शुरू करे और जिनको भी keyword में जो भी questions पूछते हैं उन questions के answer relevant मिले तो दोस्तों start focusing on paragraph और passage writing as well प्रेंट्स next update उनके लिए हैं जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं और जो बड़े बड़े questions पूछते हैं और उनके answers पेरेंट के पास नहीं होता है दोस्तों Google ने एक tool बनाया है जिसका नाम है Google Lens और उसके through आपको जो questions पूछे जाते हैं बच्चे या जो object के बारे में questions पूछ रहे हैं या product के बारे में उस product को क्लिक कीजिए और उसको upload कीजिए गूगल के उपर में गूगल आपको उस product के बारे में complete information देगा साथ में अगर आप में विख हो और आपके बच्चे आपको maths के problem समझाने की या पर questions पूछ रहे हैं To do this, Lensforce turns an image of a homework question into a query and based on the query, we show you step-by-step guides and videos to help you understand the problem उसमें आपको images ही हो सकते हैं, formulas हो सकते हैं, उसमें videos हो सकते हैं, जितको देखकर आप समझ सकते हैं, उसका answer क्या है और बच्चों के नजरे में क्यों है और पच्चों के नजरे में क्यों है hero बन जाएगे Friends, next update है teachers के लिए, COVID-19 के बाद में online education का trend बन चुका है, सभी schools को अभी भी online education दे रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे दोस्तों, ऐसे वक्त में जब students के questions होते हैं और teachers उनको online समझा नहीं पाते हैं तो ऐसे problem का solution Google ने दिया है दूस्तों, Google ने टूल लाँच किया है जिसका नाम है AR Insearch, Augmented Reality Insearch जिसके थूरू students अपने किसी भी questions को या कोई अपने object को जब कैमरा के सामने लेके आएगा तो आग उनको उनके answers अपने आप Google के थूरू मिलना शिरू हो जाएगे With AR, we are able to bring it into real life and manipulate it. Hey, what's inside of there? Oh wow, I never realized metallic bonding looked like that. That's where we really see kids catch on fire and start to learn things that are exciting to them. It opens up possibilities that they never thought of before. Friends, questions हमेशा बच्चों के या students के दिमाग में ही नहीं होते हैं. हम जैसे बड़े बच्चों के दिमाग में भी बहुत सारे questions होते हैं और जिनके answers हम लोगों को नहीं मिलते हैं. इसके लिए Google ने नहीं हम लोगों को मुल्टीपल वर्जिंस आफर करने बाला हैं. जिसमें आप देख सकते हो कि comparison, जो भी आप question raise करोगे उसके comparison charts उनके differentiation factors के उपर में भी information provide करना शुरू कर देगा. You wanna know what jobs are trending? Jobs turns out are defined across more than 2500 categories. So we have to aggregate them at the right level so that you and I can easily understand. Friends, next update का नाम है Style Engineer और ये अपडेट है उनके लिए के शॉपिंग में बहुत सादा इंटरस्ट अपते हैं. दोस्तों इस टूल के तूल के तूल आपको multiple options provide करेगा Google. Suppose मुझे कोई T-shirt पसंद आई है, उसका color पसंद आ, उसकी quality पसंद है लेकिन उसका pattern पसंद नहीं है, मुझे से color और quality के multiple patterns provide कर देगा Google, जिसमें से मैं कुल भी एक T-shirt कर सकता हूं. अजर साथ में उस T-shirt से suitable jeans होना चाहिए, आपके पास नहीं तो jeans के options भी Google provide करेगा, इस से e-commerce companies को काफी जादा benefit होने वाला है. As you browse on the Google app or Chrome, not only will lens help you find the exact or similar items, it'll also suggest ways to style it. To pull this off, we take the world's largest database of products and combine it with our style engine technology. which understand different looks or vintage denim and also figures out how to match with other apparel based on millions of style images. So that's how you can shop what you see in lens. Friends, Diwali आने वालिये और Diwali में बहुत सारे gifts मिलते हैं, उसी तरह से Google ने भी आपको बहुत सारे gifts प्रोवाइड किये हैं और उन tools को यूज करके आप अपने Diwali के साथ साथ अपने business को भी ग्रू करा सकते हो. So, दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आया है, तो जाएए, like कीजिए, subscribe कीजिए, और वीडियो को share कीजिए, ताके आपके love one को भी पता चले कि Google के ये updates क्या है और उसका Advant page क्या है. तब तक लिए, thank you very much दोस्तो, advance में happy Diwali, see you soon, bye-bye.